Hello guys, this is all new 2024 Skoda Slavia and ये जो है कुछ इस तरह से जो है इसकी कीज़ देखने को मिलती है। Lock unlock and boot release वाला ऑप्शन यहाँ पे जो है आपको देखने को मिलता है। फ्लिप कीज़ जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, कोई भी मतलब वो नॉर्मल कीज़ जो है आपको यहाँ पे नहीं दी गई है, बट ठीक है भाई चल जाता है कम, बट बहुत ही प्यारी सी जो है ना कीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। तो इसको रखते हैं जेब में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल स्टार्ट करते हैं फ्रंट से। तो यहाँ पे जो है इसमें देखने को मिलता है ये इसका स्टाइल वेरिएंट वन लीटर वाले इंजन के साथ जो है आपको देखने को मिलता है। इसमें वन लीटर वाला पेट्रोल इंजन जो है इसमें देखने को मिलता है, three cylinder naturally aspirated and साथ ही साथ इसमें गियर बॉक्स की अगर बात करें तो यहाँ पे जो है आपको six speed manual transmission and automatic भी जो है टॉर्क कंट्रोल वाला देखने को मिल जाता है। And first of all bonnet से स्टार्ट करते तो वही सिमिलर डिज़ाइन जो है ना आपको रैपिड में देखने को मिलती थी, वही सिमिलर सी जो है थोड़ी सी डिज़ाइन जो है यहाँ पे देखने को मिलती है। स्कोडा का लोगो जो है यहाँ पे हुड पे प्रोवाइड करा गया है आपको। ग्रिल कुछ इस तरह से देखने को मिलती है जो कि डीएनए वाली जो ग्रिल है आपको देखने को मिलती है, लाइक किडनी ग्रिल जो है आती है बीएमडब्ल्यू के टिपिकल उस टाइप की जो है ग्रिल्स आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। हनीकॉम्ब पैटर्न में जो है आपको नीचे वाली ग्रिल्स दी गई है एंड बम्पर आपको सेम बॉडी कलर में ही देखने को मिलता है। हेडलाइट्स की अगर बात करें तो एलईडी हेडलाइट्स आपको देखने को मिलते हैं। हेलोजन टर्न इंडिकेटर दिया गया है, प्रोजेक्टर लैंप्स आपको जो है यहाँ पे देखने को मिलता है हाई बीम लो बीम में, एंड डीआरएल भी जो है आपको साथ में देखने को मिलते हैं। यहाँ पे जो है स्कोडा क्रिस्टल हेडलाइट्स जो है लाइट लाइटिंग इसको बोलता है एंड <laughs> अपनी अपनी कंपनियाँ जो है अपने अपने हिसाब से जो है नाम रख लेती है। एंड फॉग लैम्प्स की जो है ना आ, बात करें अगर तो वो भी आपको हेलोजन ही देखने को मिलते हैं। यहाँ पे क्रोम की डिज़ाइन जो है ना देखने को मिलती है एंड वही सिमिलर हनीकॉम्ब पैटर्न्स जो है ना यहाँ पे कवर पे प्रोवाइड करा गया है। एंड बात करते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल इंजन की, तो यहाँ पे जो है इंजन से बात करते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है इसका थ्री सिलेंडर वाला one litre T F S I petrol engine. यहाँ पे आपको जो है डीजल का ऑप्शन आपको देखने को मिल, नहीं मिलता है यहाँ पे अभी तक एंड स्कोडा में भी नहीं भी ला सकते डीजल इंजन बिकॉज डीजल की अभी डे बाय डे जो है ना डिमांड्स जो बहुत ही कम होती जा रही है, उसकी वजह से जो है ना यहाँ पे डीजल इंजन नहीं प्रोवाइड करे गए हैं। तो इसको कर देते हैं यहाँ पे बंद। एंड अगर साइड लुक्स की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको जो है कुछ इस तरह की जो है इसका व्हील बेस देखने को मिलता है। बहुत ही ज़्यादा व्हील बेस यहाँ पे प्रोवाइड करा गया है। बाकी प्लेटफॉर्म वगैरह जो है सेम ही वर्टस का देखने को मिलता है, बट स्कोडा जो है ना बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल है बिकॉज उनके सर्विस नेटवर्क्स एंड डीलरशिप्स वगैरह जो है ज़्यादा जगह तक प्रोवाइड करी हुई है। जैसे ब्रांड भी बहुत बड़ा है, लाइक वोल्क्सवैगन तो है ही, बट साथ ही साथ उनके सर्विस नेटवर्क्स वगैरह डीलर्स वो बहुत ही कम है यहाँ पे, मतलब इंडिया में वैसे। बट यहाँ पे जो है ना स्कोडा बहुत ही वेल नोन ब्रांड है। तो अगर सेफ्टी की भी अगर बात करें तो ग्लोबल एनकैप में इनको फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग जो है मिली है। एंड साथ ही साथ जो है यहाँ पे अलॉयज़ की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे 16 इंच के जो है ना डायमंड कट अलॉयज़ प्रोवाइड करे गए हैं। फ्रंट में जो है आपको डिस्क ब्रेक्स देखने को मिलते हैं एंड साइड फेंडर में जो है अगेन आपको स्कोडा की बैजिंग दी गई है। वाइफर्स की अगर बात करें तो यहाँ पे नॉर्मल वाइफर्स देखने को मिलते हैं एंड यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिकली पावर्ड जो है ना अपने रेन सेंसिंग वाइफर्स जो है यहाँ पे देखने को मिलते हैं। ओआरवीएम की बात करता हूँ तो सेम बॉडी कलर्ड ओआरवीएम देखने को मिलते हैं। साइड टर्न इंडिकेटर के साथ। एंड यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल एंड फोल्डेबल दोनों भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। डोर हैंडल पे अगर बात करें तो को पैसेंजर एंड ड्राइवर साइड दोनों भी साइड आपको जो है कीलेस एंट्री का फंक्शन यहाँ पे देखने को मिलता है कुछ इस तरह से। एंड यही से जो है आप अनलॉक भी इसको कर सकते हो। तो कुछ इस तरह से जो है अनलॉक भी हो जाती है, लॉक भी जो है व्हीकल हो जाती है। तो इसको कर देते हैं अनलॉक। एंड यहाँ पे बी पिलर की अगर बात करें तो यहाँ पे जो है पियानो ब्लैक फिनिशेज में यहाँ पे बी पिलर दिया गया है। सिल्वर क्रोम की अगर बात करें तो सराउंड जो है पूरे विंडोज़ की यहाँ पे सिल्वर क्रोम ट्रीटमेंट आपको देखने को मिलता है। अगेन डोर हैंडल जो है आपको chrome and body coloured handles जो है दोनों भी यहाँ पे साथ में देखने को मिल जाते हैं। रियर की साइड जो है आपको ड्रम ब्रेक्स प्रोवाइड करे गए हैं। एंड अगेन रियर की साइड आते हैं तो यहाँ पे डीफॉगर्स देखने को मिल जाते हैं। हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प आपको यहाँ पे जो है देखने को मिलता है। शार्क फिन एंटीना भी ऊपर आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे टेल लाइट्स की अगर बात करूँ तो बहुत ही जो है क्रिस्टल टाइप डिज़ाइंस में जो है इसकी डिज़ाइन स्कोडा ने करी है। slavia की बैजिंग जो है यहाँ पे देखने को मिलती है। एंड यहाँ पे जो है स्कोडा की अगेन एम्बोजिंग जो है प्रोवाइड करी गई है। तो यहाँ पे रियर में आपको थ्री पार्किंग सेंसर्स दिए गए हैं। एंड बूट की अगर बात करें तो यहाँ पे जो है इसका बूट स्पेस जो है बहुत ही बढ़िया जो है देखने को मिलता है। समथिंग थ्री थाउजेंड समथिंग लीटर्स का जो है बूट स्पेस यहाँ पे देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही बढ़िया है मेरे हिसाब से। जैसे सीडान का जो मार्केट हो गया तो यहाँ पे जो स्पेयर टायर भी आपको यहाँ पे स्पैनर्स के साथ मिल जाता है। एंड जैसे आ, मतलब सीडान्स की जो डिमांड है डिवाइड है उतनी है नहीं, बट फिर भी जो है ना स्कोडा ने अपना गेम खेला था सो इतनी सीडान्स के साथ, फिर भी ये बहुत ही बड़ी सक्सेसर जो है निकली हुई है मार्केट में। तो यहाँ पे अगेन क्रोम डिज़ाइंस दी गई है, हनीकॉम पैटर्न्स यहाँ पे कंटिन्यू करे गए हैं, रिफ्लेक्टर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। एंड उस साइड भी जो है आपको सिमिलर से जो है चीज़ें देखने को मिल जाती है। एंड यहाँ पे जो है इसका फ्यूल लीड जो है देखने को मिलता है। एंड एक बार जो है इसको अनलॉक कर लेते हैं तो यहाँ पे इसका फ्यूल लिड जो है ओपन हो चुका है। तो बहुत ही बढ़िया जो है चीज़ें जो है इंटीग्रेटेड यहाँ पे मिल जाती हैं। तो चलते भाई अंदर क्या कुछ जो है चीज़ें और आपको इंटीरियर में देखने को मिलती हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे कुछ इस तरह से जो इसका इंटीरियर देखने को मिलता है। डोर ट्रिम की अगर बात करें तो कंप्लीट ब्लैक में जो है डोर ट्रिम्स यहाँ पे दी गई है, क्रोम डोर हैंडल्स यहाँ पे देखने को मिलती है। एंड पियानो ब्लैक फिनिशेस जो है बहुत ही प्यारी दी गई है। एंड भाई हाँ, स्कोडा की डिज़ाइंस जो है ना सिंपल सोबर होती है, बट बहुत ही बढ़िया जो है देखने को यहाँ पे मिलती है अपने को। एंड यहाँ पे जो है स्पीकर्स भी जो है देखने को मिलते हैं। एंड बहुत ही बढ़िया तरह से जो है इंटीग्रेटेड यहाँ पे देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे ए पिलर पे जो है आपको ट्विटर्स भी जो है इसके साथ आपको देखने को मिलते हैं। सॉफ्ट टचेस भी प्रोवाइड करे गए हैं यहाँ पे, पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स हो गए, सभी चीज़ें जो है यहीं पे आपको देखने को मिलती है। बाकी हार्ड प्लास्टिक ही है, बट क्वालिटी वाइज ना बहुत ही रगेड है, मतलब बहुत ही फील जो है ना बहुत ही अच्छी आती है, कोई फ्लिमजी सी जो है ना चीज़ें लगती नहीं है। सीट्स की अगर बात करूँ तो दोनों भी सीट्स जो है वेंटिलेटेड आपको देखने को मिलती है फ्रंट में एंड मैन्युअली ही एडजस्टेबल आपको देखने को मिलती है। बट अगर आप इसके कुशाक में जाते हो तो वहाँ पे आपको वेंटिलेटेड तो मिलती ही है, बट इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल भी सीट्स आपको को पैसेंजर एंड ड्राइवर साइड देखने को मिल जाती है। एंड यहाँ पे जो है सिक्स एयरबैग्स जो है आपको स्टैंडर्ड नहीं देखने को मिलते, बट यहाँ पे जो ऊपर वाले वेरिएंट्स में जो है बाकी देखने को मिल जाते हैं, मिड वेरिएंट्स है। एंड यहाँ पे जो है अपोस्ट्री बहुत ही बढ़िया दी गई है बीज एंड ब्लैक कलर में। दोनों भी पैसेंजर के लिए हेडरेस्ट यहाँ पे प्रोवाइड करे गए हैं। मैन्युअली एडजस्टेबल सीट्स यहाँ पे आपको देखने को मिलती हैं कुछ इस तरह से। एंड यहाँ पे अगर चलते हैं इंटीरियर में तो कुछ इस तरह से जो गाइस इसका थर्ड साउंड है, बहुत ही बढ़िया जो है ना रगेड फील होती है व्हीकल्स। तो जैसे ही मैं इसको स्टार्ट करता हूँ तो टू स्पोक जो इसका स्टीयरिंग व्हील आपको देखने को मिलता है एंड बहुत ही जो है ना फ्यूचरिस्टिक स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलता है, जो कि दिखने में ना बहुत ही प्यारा लगता है। तो भाई तू कम हो जाए यार। हाँ, तो यहाँ पे जो है ना बहुत ही इतना फ्यूचरिस्टिक स्टीयरिंग व्हील जो है ना यहाँ पे देखने को मिलता है। तो बहुत ही यार मतलब अलग सी ही फील जो है ना आती है स्कोडा की। एंड फिट एंड फिनिशेज वगैरह जो है ना बहुत ही बढ़िया है। एंड यहाँ पे इंफोटेनमेंट सिस्टम की अगर बात करें तो यहाँ पे जो है आपको डिजिटल जो है इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर जो है देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पे कमांड्स हो गए, सभी चीज़ें जो है ना बहुत ही बढ़िया जो है इंटीग्रेटेड देखने को आपको मिलती है। अगर आपको चेंज करना है आरपीएम मीटर वगैरह जो है यहाँ से आप कंट्रोल इसको कंप्लीट कर सकते हो। एंड हॉर्न की अगर बात करें तो कुछ इस तरह से जो इसका हॉर्न जो है आपको देखने को मिलता है। एंड अपने डैशबोर्ड की अगर बात करें तो कंप्लीट हार्ड प्लास्टिक ही देखने को मिलता है, बट यहाँ पे जो है स्पेसेस वगैरह एक्स्ट्रा दी गई है। एंड यहाँ पे अगेन स्कोडा का जो है ईस्टर एग्स जो है प्रोवाइड करा गया है, जो कि यहाँ पे स्कोडा लिख के जो है दोनों भी साइड आपको देखने को मिल जाता है। बाकी वही जर्मन टिपिकल जर्मन थिंग्स जो है इस साइड आपको इसके इंडिकेटर्स एंड इसके हेडलाइट के फंक्शंस देखने को मिलते हैं। एंड इस साइड जो है आपको कंप्लीट वाइफर्स के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। एंड स्टीयरिंग की अगर बात करें तो यहाँ पे टिल्ट जो है देखने को मिलता है एंड टेलीस्कोपिक भी जो है यहाँ पे स्टीयरिंग व्हील जो है देखने को मिल जाते हैं। बाकी ये एसी के कंट्रोल जो है ना कंप्लीट यहाँ पे आपको कंप्लीट टच वाले ही देखने को मिलता है। एंड डिस्प्ले की अगर बात करें तो यहाँ पे जो है इंफोटेनमेंट सिस्टम की अगर बात करें तो ये आपको जो है टेन इंच का देखने को मिलता है कंप्लीट, बट डिस्प्ले एरिया जो है वो एट इंच में ही आपको देखने को मिलते हैं। बट यहाँ पे फंक्शंस वगैरह जो है कंप्लीट देखने को मिलते हैं, मीडिया मेन्यू वगैरह जो है सभी फीचर्स जो है आपको देखने को मिलता है। वायर्ड जो है आपको एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले इसमें देखने को मिल जाता है। एंड ये जो है बाकी व्हीकल्स के फंक्शंस जो है कंट्रोल्स वगैरह जो है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलते ही है। हैजर्ड का स्विच हो गया कुछ इस तरह से। एंड यहाँ पे अगेन आईआरवीएम की अगर बात करें तो यहाँ पे ऑटो डिमिंग आईआरवीएम प्रोवाइड करा गया है। हेडलाइट्स सॉरी रीडिंग लैम्प्स की अगर बात करें तो इस तरह से जो है इसके रीडिंग लैम्प्स आपको देखने को मिलते हैं, जो कि बहुत ही डिसेंट क्वालिटी के हैं। सनवाइजर्स की अगर बात करें तो इससे टिकट होल्डर देखने को मिलता है। एंड अगेन एक टिकट होल्डर जो है आपको Skoda typical Skoda things, तो यहाँ पे वो भी आपको देखने को मिल जाता है। इस साइड सनवर में सनवाइजर में आपको मिरर भी प्रोवाइड करा गया है। तीन ग्रैब हैंडल्स जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। एंड साथ ही साथ जो है इसकी इलेक्ट्रॉनिक सनरूफ जो है देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। एंड बहुत ही ज़्यादा जो है ना ओपन जो है इसका पोर्शन हो जाता है। तो यहाँ पे जो है अगेन इसको कर देते हैं बंद। एंड ग्लव बॉक्स की अगर बात करें तो कुछ इस तरह से जो है इसका कोल्ड जो है ग्लव बॉक्स देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही बढ़िया जो है क्वालिटी के साथ आता है। एंड यहाँ पे जो है बहुत ही जो है गोल्डन सी फिनिशेज वगैरह जो ऐड करी गई है ना, तो उसके वजह से बहुत ही उठ के जो है ना इंटीरियर देखने को यहाँ पे मिलता है। तो सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन भी यहाँ पे दिया गया है। लॉक का स्विच, अनलॉक का स्विच यहाँ पे दिए गए हैं। वेंटिलेटेड के स्विच जो है यहाँ पे प्रोवाइड करे गए हैं। एंड यहाँ पे जो है ऑटो स्टार्ट स्टॉप का फंक्शन भी प्रोवाइड करा गया है। इस साइड दो टाइप्स के पोर्ट देखने को मिलते हैं एंड वायरलेस चार्जिंग पोर्ट भी जो है यहाँ पे आपको एक एक्स्ट्रा देखने को मिल जाता है। फिजिकल हैंडब्रेक दिए गए हैं, कुछ स्पेस यहाँ पे रखने को मिल जाती है। एंड यहाँ पे जो है सॉफ्ट टच में आपको ग्लव बॉक्स तो दिए गए हैं, बट साथ ही साथ कुछ स्पेसेस वगैरह जो है इंटीरियर में आपको एक्स्ट्रा देखने को मिलते हैं with twelve volt lighter socket. And चलते हैं भाई पीछे और चीज़ें बता दो आपको क्या क्या जो है पीछे की साइड फीचर्स यहाँ पे प्रोवाइड करे गए हैं। तो इसको करते हैं बंद यहाँ पे एंड आ जाते हैं पीछे की साइड। तो कुछ सिमिलर सी ही डोर ट्रिम्स आपको यहाँ पे प्रोवाइड करी गई है। सॉफ्ट टचेस तो दिए गए हैं, बट यहाँ पे chrome door handles and tweeters भी जो है पीछे की साइड प्रोवाइड करे गए हैं। विथ ए वन लीटर की बॉटल जो है एक्स्ट्रा आप रखना चाहो तो रख सकते हो। एंड यहाँ पे मैगजीन होल्डर्स भी जो है प्रोवाइड करे गए हैं विथ फ़ोन होल्डर्स। एंड यहाँ पे अगर आप चार्ज कर रहे हो तो यहाँ पे जो है अपना फ़ोन दोनों भी साइड अलग अलग से रख सकते हो। तो यहाँ पे मैगजीन होल्डर्स तो पीछे पीछे वाले पैसेंजर्स के लिए दिए तो गए ही है, बट वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे जो है एसी वेंट भी देखने को मिल जाता है। एंड दो टाइप की पोर्ट्स भी जो है यहाँ पे दिए गए हैं। बाकी रीडिंग लैम्प जो है यहाँ पे प्रोवाइड करे गए हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के जो है मुझे लगे हैं यहाँ पे। बट ये थोड़ा सा फ्लिम्जी मटेरियल है, बट एनीवेज उतनी चीज़ें तो कॉम्प्रोमाइज़ करनी पड़ती है। बाकी दो कप होल्डर्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं। एंड सीट्स की अगर बात करें तो तीनों भी एडजस्टेबल हेडरेस्ट जो है यहाँ पे प्रोवाइड करे गए हैं तीनों भी पैसेंजर्स के लिए। एंड तीनों भी पैसेंजर्स के लिए थ्री पॉइंट सीट बेल्ट जो है वो भी आपको यहाँ पे साथ में देखने को मिल जाती है। एंड लेदरेट सीट्स यहाँ पे दी गई है तो बहुत ही बढ़िया जो है ना फील होती है। तो अगर कंफर्ट का अगर बात करूँ मैं तो बहुत ही बढ़िया है। एंड हेडरूम की अगर बात करूँ तो वो तो ऑब्वियसली है ही, अंडर थाई सपोर्ट भी बहुत बेस्ट है। एंड साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ knee room and leg room की तो वो भी बहुत ही बढ़िया है। तो दिक्कत तो है ही नहीं भाई, सीडान होके भी बहुत ही ज़्यादा जो है ना स्पेस है, फीचर्स है, सभी चीज़ें जो है ना कंप्लीट पैकेज जो है आपको इसमें देखने को मिलता है। बहुत ही बढ़िया वेरिएंट है। एंड हाँ, अगर आपको भी लेना है तो ऑब्वियसली नीचे जो है आपको इनके कॉन्टैक्ट डिटेल्स जो है ना पाटनी स्कोडा के प्रोवाइड करे गए हैं। And special thanks to Patni Skoda जिन्होंने ये व्हीकल जो है हमें प्रोवाइड करा है वीडियो शूट के लिए। तो।
पॉसिबल हो पाया है। अगर आपको कोई भी क्वेरी है कमेंट ज़रूर करना एंड कोई भी इंफॉर्मेशन फीचर्स वगैरह गाड़ी के बारे में कोई भी जानना है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना एंड कमेंट तो आपको बनता ही है भाई, अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो ऑब्वियसली कमेंट कर सकते हो। एंड अगर आपको कोई भी व्हीकल लेना है तो आप कहीं से भी विदर्भ में से महाराष्ट्र में कहीं पर भी हो तो पाटनी स्कोडा की डिटेल्स जो है डिस्क्रिप्शन में दी गई है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी दी गई है एंड स्पेशल थैंक्स टू उनको भी, तो उनकी वजह से जो है शूट पॉसिबल हो पाया है। तो वीडियो को रखते हैं भाई इतना ही। एंड हाँ, instagram पे हमें फॉलो करना मत भूलना एंड हाँ ज़रूर instagram पे फॉलो कर लेना मेरे क्रेजी एंड डेली अपडेट्स के लिए। तो वीडियो को रखते हैं भाई इतनी, वीडियो में क्या बताना, thank you so much, good bye.